नेपोटिस्म के मुद्दे पर स्टारकेट्स को सपोर्ट करने के लिए एक और डिरेक्टर आगे आगे हैं ये डिरेक्टर पा, कियनका और पैडमेन जैसे फिल्म में बना चुके हैं जी हां हम बात कर रहे हैं आरबालकी की आरबालकी ने हाल ही में इंटर्व्यू दिया जिसमें उन्होंने कहा कि इंडस्ट्री में नेपोटिस्म के बारे में बात करना ही बेकार है और नेपोटिस्म जैसा शब्द आलिया भट और रनबीर कपूर जैसे आक्टर्स के लिए बहुत हामफुल है क्योंकि इन से बहतर आ इंडस्ट्री में नहीं है आरबालकी ने अपने इस इंटर्व्यू में चैलेंज किया है कि आप आरिया भट और रनबीर कपूर से अच्छा एक्टर लाकर बता दीजिए और उसके बाद हम नेपोटिस्म के मुद्दे पर बात करेंगे उन्होंने कहा है कि नेपोटिस्म जैस मुद्दा कुछ स्टार किट्स के लिए अनुचित है जो वाकई में बहुत अच्छे आक्टर्स हैं और इसी बात से आरबालकी खफा है कि लोग उन स्टार किट्स का टैलेंट देखने के बजाए उनकी पैदाईश देखते हैं कि वो किसी डिरेक्टर और प्रोडूसर या क इसी बड़े आक्टर के बेटे हैं बालकी ने ये भी कहा कि कई बार लोग नेपोटिस्म के मुद्दे पर बात इसलिए करते हैं ताकि एंटिटेन हो सके और ये मुद्दा ट्रेंडिंग में है तो उनकी बात भी लाइम लाइट में आ जाए उन्होंने कहा है कि नेपोटिस हैं जो अपनी प्रॉबलम्स के चलते नेपोटिस्म और इस थरह के शब्दों का प्रयोग करते हैं लेकिन ये गलत और इस पूरे नेपोटिस्म के बारे में उन्होंने तर्क देते हुए कहा है कि मुझे नहीं लगता है कि अंबानी का बिजनस मुकेश अंबानी के अलावा किसी और को संभालना चाहिए हर एक department में यही होता है कि जो business होता है जो businessman होता है आगे चलकर उसी का बेटा या उसी के बच्चे उस business को संभालते हैं बले ही वो अंबानीस की बात की जाए या फिर किसी सबजी वाले की बात की जाए इसी लिए आरबालकी का कहना है कि यह nepotism पर बात करना और nepotism को लेकर इतनी बड़ी problems create करना यह बिलकुल waste of time है हम एक स्वतंत्र भारत में रहते हैं और यहाँ पर सब को freedom है अपने हिसाफ से जिन्दगी जीने का आरबालकी ने अपने बयान में नेपोटिस्म को support किया है और कहा है कि नेपोटिस्म होना कोई गलत बात नहीं है यह सब ही जगे होता है क्या आप भी आरबालकी की इन बातों से संतुष्ट हैं या नहीं कॉमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिए देखते रहिए बॉलिवूद ठिकाना